नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नरेंद्र बिरला और आज का इंटरेस्टिंग टॉपिक जो हम ले रहे हैं वो कुछ इस प्रकार सा है कि जिसमें मैं और आप मिलकर कुछ क्रिएट करना चाहें। उसके पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं क्या हूँ और मुझे आप मुझ पर क्यों विश्वास करें। ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि आप मुझ पर क्यों विश्वास करेंगे और मैं किस ओर इस चैनल को ले जाना चाहता हूँ और agriculture knowledge school YouTube channel को हम कहाँ ले जाना चाहते हैं, उसके उद्देश्य को बताने के लिए आज मैं यहाँ पर हूँ। तो उसके पहले जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये है कि मैं क्या हूँ, मुझ मुझ पर आपको ट्रस्ट क्यों करना चाहिए, या मेरे जैसे और यूथ्स होंगे जो कहीं ना कहीं कुछ ऐसी धारणा एग्रीकल्चर के प्रति रखते होंगे। तो निश्चित ही ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को अंत तक आप पूरा देखिएगा जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद है। तो मेरी जर्नी की मैं शुरुआत करूं तो प्री एग्रीकल्चर टेस्ट मैंने 2010 में दिया था, जहां से मेरा सिलेक्शन हुआ। 2014 में मैंने ग्रेजुएशन किया जे एन के वी जबलपुर के सब कैंपस टीकमगढ़ से। इसके बाद मैंने एम एस सी एग्रीकल्चर 2016 में कंप्लीट किया और 2016 में कंप्लीट करने के बाद मतलब मैंने जो R V S K V Indore से कंप्लीट किया। इसके बाद मेरी कुछ परीक्षाएं जो मैंने क्लियर करी या मेरे जो व्यक्तिगत रिसर्च हैं या व्यक्तिगत जो मेरी उपलब्धियां हैं वो बताना चाहूँगा। क्यों ये इस पे इसलिए बताना चाह रहा हूँ कि एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स को किस तरह जाना चाहिए या मेरा माइंडसेट ये सब कुछ करने के बाद क्यों चेंज है। मैं अपनी उपलब्धियाँ इसलिए नहीं गिना रहा हूँ कि मुझे मिली है, मैं इसलिए बताना चाह रहा हूँ कि आप सब भी, भी कुछ अच्छे डायरेक्शन की ओर ले जा सकते हो अपनी लाइफ को। तो फर्स्ट एग्ज़ाम जो मैंने दी थी एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर फरवरी 2016 में इंटरव्यू में मैं गया था, तो पॉइंट जीरो फाइव मार्क्स उस समय हम रहे थे क्योंकि fifty one point five five पे कट ऑफ था और हमारे जो थे वो लगभग fifty one point fifteen marks कुछ थे, तो हम नहीं रह पाए थे। दूसरी बात, हमने जो एग्ज़ाम दी थी वो स्टेट बैंक क्लर्क की दी थी, जिसमें एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स की भर्तियाँ रहती है। तो उसका जो कट ऑफ उस समय 70 मार्क्स था, मतलब 70 मार्क्स, और जो हमारे मार्क्स आए थे वो 69 आए थे, मतलब बैंक हमारे शायद नसीब में नहीं थी क्योंकि दो एग्ज़ाम हमने देखी। तीसरी जो हमने परीक्षा निकाली वह नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड एनएफएल एक परे होती है भारत सरकार। तो भारत सरकार में मैंने 9 महीने जॉब की, मतलब 9 महीने वहाँ पर मंदसौर में रहकर मैंने नौकरी करी। इसके बाद जो है rural horticulture extension officer Madhya Pradesh शासन में 1 साल 9 महीने हमने वहाँ पर जॉब करी। इसी बीच मेरा जो चयन हो गया था वो assistant quality controller <clears throat> Madhya Pradesh शासन जिसको मैंने ज्वाइन नहीं किया था क्योंकि कारणवश कुछ समस्याएँ थी वहाँ पर। इसके बाद जो मेरा चयन हुआ था वो इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट में एज ए टेक्निकल असिस्टेंट हुआ था, जहाँ पर एक साल से या डेढ़ साल से अधिक में हम कार्य कर रहे हैं। लेकिन इन सबको बताने के पीछे फिर हमने एक बार और परीक्षा दी थी एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर की, इसके बीच में तो हमारा प्री क्लियर हुआ था, फिर हमने एग्ज़ाम देना बंद कर दिया। तो हमारा जो फोकस गया वो इन सब चीज़ों के बाद जो दिमाग में एक आया कि क्या एग्री एंटरप्रेन्योरशिप को जगाना पड़ेगा, जैसे हमने लिखा है एग्रीप्रेन्योर्स। एग्रीप्रेन्योर्स का मतलब ये हुआ कि आ, मैंने ये देखा कि जितने भी एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स हैं ना, वो पूरे एकत्रित नहीं, उनका दिमाग एक नहीं है, क्योंकि एग्रीकल्चर में इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज़ होने के बाद भी हम लोग इतने परेशान और इतने व्यथित हो रहे हैं और एग्रीकल्चर की बेरोज़गारी बढ़ती जा रही है। तो उसको देखते हुए मैंने कुछ अपने दिमाग में आइडियाज़ लिया कि क्यों ना हम एग्रीकल्चर को आगे बढ़ाने के लिए आ, कुछ नया क्रिएट करने के लिए या नया कुछ बनाने के लिए हमें काम करना चाहिए। तो इसी उद्देश्य से मैं कुछ करना चाहता हूँ, इसलिए मैंने इस यूट्यूब चैनल को पहले शुरुआत में एग्रीकल्चर की टीचिंग करने के लिए ही बनाया था, लेकिन मैंने बीच में काम करना इस पर बंद कर दिया था। लेकिन पिछले तीन से चार महीने जब से लॉकडाउन की स्थिति हुई थी मार्च में, तब से हमने इसको सीरियस लिया और एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स के लिए कुछ करने के लिए आगे आने का मैंने ये प्रयास किया है। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि एग्रीकल्चर को एंटरप्रेन्योरशिप में कैसे कन्वर्ट करना है। अभी मैंने यहाँ पर लिखा है कृषि आय 100% किसान या उसके बच्चे को मिले। मैंने क्या मिला, कृषि आय जो एग्रीकल्चर से इनकम प्राप्त होती है वो किसको मिलना चाहिए, 100% किसान को या उसके बच्चे को मिले। लेकिन अभी क्या स्थिति है, अभी 20% आय मिल रही है किसानों को, मतलब किसान जितना उत्पादित करते हैं उसका 20% उसको मिलता है। क्यों मिलता है, इसके कारण बहुत सारे हैं। अगर हम बात करें कृषि रोजगार, कृषि एवं उसके धंधों को समझना रोजगार के अनंत साधन है। मतलब कृषि रोजगार, कृषि में जो रोजगार है और कृषि एवं उसके धंधों को समझना रोजगार के अनंत साधन है। हम बदलेंगे कृषि को नए तकनीकी ज्ञान से। इस तरह के मेरे कुछ सोच है कि हम इसको बदल सकते हैं। तो कृषि में हम क्या-क्या रोजगार कर सकते हैं वो मैं बताना चाहूँगा कि जैसे हमने लिखा कि जो कोई भी एक एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स होता है, क्योंकि अभी इतनी परीक्षाएँ नहीं हो रही है और बहुत सारे ऐसे एंटरप्रेन्योरशिप मैंने देखा कि एग्रीकल्चर के ग्रेजुएट चाहे वो इंडिया के कोई भी ले लीजिए, मात्र वन परसेंट जो है वो एंटरप्रेन्योरशिप में जाते हैं, निन्यानवे परसेंट जॉब के लिए इधर उधर भटक रहे हैं। क्योंकि कॉलेजों में हमारी स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी, क्योंकि हमारी पढ़ाई उस तरह से नहीं हुई है। हम उसके कई कारण हो सकते हैं कि या तो वहाँ के प्रोफेसर्स की कमी को देखते हुए या हमें एंटरप्रेन्योरशिप पर नहीं ले जाया गया। लेकिन अगर मैं नॉन एग्रीकल्चर बैकग्राउंड के लोगों को देखता हूँ तो वो एग्रीकल्चर में बहुत ज़्यादा जॉब्स ला रहे हैं, क्योंकि हमारा देश एक कृषि प्रधान देश है, तो यहाँ पर एग्रीकल्चर की जॉब्स को क्रिएट किया जा सकता है थ्रू।
जो एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स हुए हैं वो, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर फार्मर्स जो हैं वो टेक्निकली गुड नहीं है, क्योंकि वो एडॉप्शन में बहुत प्रॉब्लम्स होती है, ट्रेडिशनल फार्मिंग है, साथ में कुछ ऐसे खर्चा बढ़ रहा है, मतलब कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन बढ़ता जा रहा है, इन सबको रोकने के लिए ट्रेंड एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स की आवश्यकता है। तो जब भी कोई एग्रीकल्चर ग्रेजुएट होता है तो वो क्या करता है, कोई शॉप जा रहा है, एंटरप्रेन्योरशिप में जा रहा है, सबसे पहले पेस्टिसाइड शॉप पे जाता है, मतलब वो पेस्टिसाइड्स की दुकान खोलता है, या तो उसके बाद वेजिटेबल शॉप, वेजिटेबल्स पे जाते हैं, तीसरा जो डेयरी प्रोडक्शन में जाते हैं, चौथा जो है मशरूम प्रोडक्शन में, फिशरीज़ में, फिशरीज़ का प्रोडक्शन कुछ करते हैं। कुछ ऐसे हैं जो एफपीओस बनाते हैं, लाइक फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस की बात करते हैं। कोई अभी जो देखिए सबसे ज़्यादा जो डिमांड हो रही है वो एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर में ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर की बात की जा रही है। कुछ ग्रेजुएट्स ये कर लेते हैं, वैसे ऐसे नॉन ग्रेजुएट की बात कर रहा हूँ, ग्रेजुएट की तो बात कर ही नहीं रहा हूँ, क्योंकि वो सीकर हैं, जॉब सीकर है कंपनियों में या तो गवर्नमेंट जॉब के लिए। दूसरे हैं आड़तिया बन जाते हैं। कई ऐसे हैं जो किसानों और जो ग्राहक के बीच में आड़तियास होते हैं छोटे-छोटे, वो बन जाते हैं। कोई जो होते हैं फूल की खेती करते हैं, और कोई ऐसे हैं जो ऑर्गेनिक के नाम पे अपने कुछ प्रोडक्ट बनाकर फ्रेंचाइजी डेवलप कर लेते हैं। जैसे रिलायंस फ्रेश की बात करते हैं तो वो अपने खुद का एक प्रोडक्शन करते हैं। तो इतने एंटरप्रेन्योरशिप है। पर हम जो एग्रीकल्चर के ग्रेजुएट्स हैं, जो एग्रीकल्चर के ग्रेजुएट्स इस ओर जा सकते हैं, ये इनको ले जाने के लिए, इनको आगे ले जाने के लिए, इनको आगे बढ़ाने के लिए मैं आपके साथ हूँ। बस आवश्यकता है आपको और हमको मिलकर ज्ञान की एक जो ए पी जे अब्दुल कलाम साहब कहते हैं मेरे सपनों के भारत की किताब में कि अपने ज्ञान को बढ़ाना पड़ेगा। तो एग्रीकल्चर में ज्ञान को बढ़ाना पड़ेगा भाई। जो आपने या तो आप बीएससी एग्रीकल्चर वाले इस वीडियो को देख रहे हैं, या एमएससी एग्रीकल्चर वाले या पीएचडी वाले भी इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप वापस से कुछ एनालिसिस, कुछ ऑब्जर्वेशंस करना चालू करें। और मैं जितनी आपकी सहायता कर सकता हूँ उतनी ही सहायता इस वीडियो के माध्यम से कर रहा हूँ, और साथ में भविष्य में भी आपकी मैं उतनी ही सहायता करूँगा जितनी आज कर रहा हूँ। मैं खुद सीखता हूँ, आप भी सीखें, और एग्रीकल्चर को एक जॉइंट बनाना है हमें। मीन्स ये है कि जितने भी ग्रेजुएट्स हैं वो सब एक प्लेटफॉर्म पर आएँ। इसलिए अगर आप एक प्लेटफॉर्म पे आना चाहते हैं, चाहे वो व्हाट्सअप है, फेसबुक है, तो मेरा ये जो नंबर है nine six one seven five eight five seven zero two पर संपर्क कर सकते हैं और इस पर व्हाट्सअप से हेलो कर सकते हैं Agriprenuer के रूप में। अगर आप कुछ करना चाहते हैं एग्रीकल्चर के फील्ड में तो आप Agriprenuer के रूप में मुझे लिख सकते हैं कुछ कमेंट्स। इस उद्देश्य का इस वीडियो का बिल्कुल भी उद्देश्य ये नहीं था कि मैं अपने बारे में कुछ बताऊं, लेकिन मैंने ये बताया कि इतने सारे उपलब्धियों के बाद मेरी कोई बड़ी ख़ास उपलब्धि नहीं है, बहुत छोटी उपलब्धि है और मेरे जीवन की ये एक महत्वपूर्ण बात होगी कि मैं एग्रीकल्चर को आगे बढ़ाने के लिए तत्पर हूँ और एग्रीकल्चर के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ। बस इसके लिए चाहिए तो एक संगठन की और एक अच्छे लोगों की जो कुछ सीखना चाहते हैं, जो कुछ करना चाहते हैं और एग्रीकल्चर को ही एक तरीके से आय का स्वरूप बनाना चाहते हैं। सीड को बोने से लेकर मार्केटिंग तक, मतलब कंज्यूमर तक पहुंचाने के लिए केवल और केवल एक व्यक्ति को पैसा मिलना चाहिए, या तो वो फार्मर हो, या तो वह एग्रीकल्चर ग्रेजुएट हो, या फार्मर का बच्चा हो, इनको मिलना चाहिए। जो जो अदर हैं, जिन्हों बिचौलिया हैं, जिन्होंने आज तक किसानों के साथ छल किया है, उनको इसके लिए इनके इस इनको इस तरह का नहीं मिलना चाहिए पैसा। तो इस वीडियो में मैं इतना ही बताना चाह रहा था। जो मेरा ये पूरा जो मैंने बताया यही है फोकस्ड। तो इसमें अलग-अलग ट्रेनिंग्स हैं, अगर इसमें हम आगे और स्टडी कर रहे हैं, कुछ कोर्सेस लॉन्च आपके लिए करेंगे अगर ऐसा हुआ, लेकिन ये सब ज्ञान जो है ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, कुछ भी नहीं है। अगर ये वीडियो पसंद आपको आते हैं तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मेरे इस मुहिम में मेरे साथ खड़े हो, होते रहें, यही मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ। और एग्रीकल्चर को वापस से एक प्राकृतिक रूप में बनाने के लिए मेरे को आप सभी का धन्यवाद देता हूँ। और ज़रूर ही वीडियो को सब्सक्राइब करना। जय हिंद, जय भारत, जय किसान, भारत माता की जय, जय कृषि ग्रेजुएट्स।